हेलो फ्रेंड्स तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं 2018 में रिलीज़ हुई एक हॉरर मूवी जिसका नाम है दी गोलेम। इस मूवी को डायरेक्ट किया है योवेन डोवेन पज ने। फ़िल्म की उनकी आईएमडी रेटिंग है 5.6 स्टार बाय 10, रोटन टोमेटो पर है 86 परसेंट एंड 72 परसेंट गूगल यूज़र ने इसे लाइक भी किया है। फ्रेंड्स गोलन की शुरुआत करने से पहले हम हम लोग गोलन का मतलब जान लेते हैं। गोलन का मतलब होता है दी जूइस लेजेंड जो कि मिट्टी का बना होता है और इसे जादू की हेल्प से ज़िंदा किया जा सकता है। फिल्म की स्टार्टिंग में हम लोग एक बहुत बड़े से क्रिएचर को देखते हैं जो कि मिट्टी का बना हुआ है और उसने बहुत सारे लोगों की जान भी ले ली है। और वहीं पे एक स्पिरिचुअल लीडर है जिसे जोइस लैंग्वेज में हम रबी कहते हैं, वो उस क्रिएचर को शांत कराने की कोशिश कर रहा था। तभी वहाँ पे एक छोटी बच्ची आ जाती है जो अपने हाथ में एक कांच का टुकड़ा लेके उस क्रिएचर को मारने की कोशिश करती है, पर रबी उसे देख लेता है और उसे वहाँ से जाने के लिए कहता है। लेकिन वो क्रिएचर बच्ची को देखकर बेकाबू हो जाता है, तभी वो अपनी ताकत से रबी के चिथड़े उड़ा देता है। तभी वो बच्ची वहाँ से भाग जाती है और उसके बाद ये स्टोरी लिथुआनिया नाम के एक गाँव में शुरू होती है 1673 में, जहाँ हम हीना नाम की एक औरत को देखते हैं। उसका बच्चा सेवन ईयर पहले पानी में डूबकर मर गया था और तभी से उसे कोई भी दूसरा बच्चा नहीं हुआ था। लेकिन आज भी हेना जब भी किसी औरत को अपने बच्चे के साथ देखती है तो उसको ऐसा फील होता है कि काश उसका भी एक बच्चा होता। और उसके बाद सीन शिफ्ट होके आता है चर्च में, जहाँ के फादर बेंजामिन को सलाह दे रहे होते हैं कि उसे अपनी बीवी को तलाक दे देना चाहिए, क्योंकि उसके पहले बेटे की मौत के बाद उसे कोई भी दूसरा बच्चा नहीं हुआ है। लेकिन बेंजामिन ऐसा करने से मना कर देता है, क्योंकि बेंजामिन हेना से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। और इतना ही नहीं, वो हेना को खुश रखने के लिए बहुत कुछ करता है। जैसे कि उसके गाँव में चर्च में औरतों का जाना मना है, लेकिन हेना बेसमेंट के ज़रिए वहाँ जाती थी। और ऐसा करने की इजाज़त बेंजामिन ने ही उसे दी थी, क्योंकि हेना को रिलीजियस चीज़ें पढ़ने और जानने का बहुत ही ज़्यादा शौक था। बेन और बेंजामिन उसके लिए चर्च से चुरा के काफ़ी का कीमती कीमती किताबें भी लेकर आता था, जिसे टोरा कहा जाता है, यानी कि बुक ऑफ़ लॉ। फिर सीन गाँव में शिफ्ट होता है। उनकी एक पड़ोसन थी सारा, जिसका पति नहीं था। उसकी एक बेटी थी और उसकी बेटी को बेंजामिन के साथ खेलना बहुत पसंद था। हेना शाम को बेंजामिन को किताब के लिए थैंक यू बोलती है। बेंजामिन चाहता था कि उसका एक बच्चा हो जाए, लेकिन हेना ऐसा नहीं चाहती थी, इसीलिए वो एक दवा का यूज़ करती थी, जिसे वो गाँव की एक औरत से लिया करती थी, जिसका नाम परला था।
और हेना ऐसा इसलिए करती थी क्योंकि उसे बहुत डर था कि जैसा उसके पहले बच्चे के साथ हुआ, वैसा उसके दूसरे बच्चों के साथ भी हो सकता है। वो अपने बच्चों को खोने के डर से ऐसा करती थी। हेना कोई दवा ले रही है, इसके बारे में बेंजामिन को कुछ भी नहीं पता था। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि बेंजामिन आज भी अपने बेटे की कब्र पे जाके उसे बहुत याद करता है। जिस दिन हेना की बहन रेसिका की शादी थी, उस दिन गाँव में कुछ इंक्लूडर्स घुस आते हैं और उन्होंने कुछ अजीब तरह के कपड़े और मास्क पहने हुए थे, क्योंकि उनके गाँव में प्लेग नाम की बीमारी फैल रही थी, जिसकी वजह से उनके काफ़ी सारे लोग दिन पर दिन मरते जा रहे थे। और उसी गाँव में उनका एक लीडर था जिसका नाम व्लादिमीर था और उसकी बेटी को प्लेग हो गया था। और अगर व्लादिमीर की बेटी को बचाने के लिए कुछ जल्द ही नहीं किया गया तो उसकी बेटी की मौत भी हो सकती है। व्लादिमीर का मानना था कि इस गाँव के लोगों ने उनके गाँव पे कोई स्पेल किया है जिसकी वजह से उनके गाँव में प्लेग फैल रहा है। तभी रसिका उन लोगों के सामने आ जाती है और व्लादिमीर का एक आदमी उसे घूसा मार के गिरा देता है। फिर फादर उन लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। वो लोग इसलिए सेफ़ हैं क्योंकि उनका गाँव पूरी तरह से आइसोलेटेड है, जिसकी वजह से प्लेग वहाँ नहीं फैल पाया। लेकिन व्लादिमीर के मोटे दिमाग में ये बात घुस ही नहीं रही थी। वो वहाँ के एक आदमी को सूट कर देता है। और इसकी वजह से गाँव के सभी लोग उससे बहुत डर जाते हैं। तभी गाँव की हीलर परला उसके सामने आती है और कहती है कि वो उसकी बेटी को ठीक करने की पूरी कोशिश करेगी। व्लादिमीर सबको धमकाता है और बोलता है कि जब तक उसकी बेटी पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाती, तब तक गाँव का कोई भी इंसान गाँव के बाहर नहीं जाएगा। और अगर किसी ने भी ऐसा करने की कोशिश की तो उसकी सजा मौत होगी। चर्च में गाँव के सभी आदमी मीटिंग कर रहे होते हैं कि तभी जब फादर उनसे कहते हैं कि उन सबको उसकी बेटी के लिए प्रेयर करनी चाहिए ताकि वो जल्दी से ठीक हो जाए और व्लादिमीर उनका गाँव छोड़ के चला जाए। लेकिन तभी हेना चर्च में आ जाती है और वो फादर से कहती है कि उन लोगों को फाइट करना चाहिए, जिसमें वो एक गोलन की हेल्प ले सकते हैं। लेकिन गाँव के लोग कोई भी खून खराबा नहीं चाहते थे। हेना उनसे कहती है कि उन्हें गोलम बनाना चाहिए और तभी बेंजामिन हेना को वहाँ से लेके चला जाता है। उसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि हेना अपनी बहन रेबिका के घर जाती है और उसे पता चलता है कि रेबिका के पेट में चोट लगने की वजह से उसका मिसकैरेज हो गया है और रेबिका को इस टाइम डॉक्टर की ज़रूरत है, लेकिन व्लादिमीर और उसके आदमियों की वजह से वो गाँव के बाहर नहीं जा पा रहे हैं। इस बात पे हेना को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अकेले ही गोलन बनाने का सोचती है ताकि वो व्लादिमीर और उसके लोगों से लड़ सके। जिसके बाद हेना जंगल में जाती है और वहाँ मिट्टी का एक पुतला बनाती है और फिर वो मिट्टी के पुतले पे कुछ लिखती है और उसके बाद उसके मुँह में एक छोटी सी पर्ची डाल देती है, जिसमें 72 सीक्रेट नेम्स ऑफ़ गॉड लिखे थे और उसके बाद वो वहाँ आसपास एक बड़ा सा स्टार बना के वहाँ पे आग लगा देती है।
और ऐसा करते ही वो बेहोश हो जाती है। और दूसरी तरफ़ पेरेला को कुछ एहसास होने लगता है कि जैसे कि कुछ गलत होने वाला है। और जब अगली सुबह हेना की आँख खुली तो उसने देखा कि उस जगह पे एक बड़ा सा गड्ढा हो चुका है, जिसे देखकर हेना को ऐसा लगता है कि वो अपने काम में कामयाब नहीं हो पाई और हेना निराश होकर घर वापस आ जाती है। हेना अपने घर वापस आके अपने घर के एटीक में जाती है, जहाँ वो अपने बेटे जोसेफ के सामान को देखने लगती है, जहाँ पे उसकी एक गुड़िया रखी हुई होती है। और फिर रात में हेना और बेंजामिन खाना खा रहे होते हैं तो उन्हें वहाँ किसी की प्रेजेंस फील होती है। तभी हेना वहाँ से एटीक में चेक करने जाती है, जहाँ से जोसेफ की गुड़िया अब गायब हो चुकी है। और फिर तभी हेना को उस फ्लोर पे किसी के पैरों के निशान दिखते हैं। और दूसरी तरफ़ बेंजामिन को पता चल जाता है कि हेना कोई दवा इस्तेमाल कर रही होती है, जिसकी वजह से उनको आज तक कोई भी संतान नहीं हुई। और इस बात पे बेंजामिन काफ़ी नाराज़ हो जाता है हेना से और गुस्से में वो बाहर चला जाता है। अगली सुबह उठकर हेना अपने घोड़े के पास जाती है क्योंकि वो काफ़ी अजीब सा बिहेव कर रहा होता है। तभी उसे वहाँ पे एक छोटा सा बच्चा दिखाई देता है जिसके पूरे बॉडी पे मिट्टी लगी हुई थी। लेकिन तभी उसका घोड़ा बेकाबू हो जाता है और वहाँ से भाग जाता है। और जब हेना दोबारा से उस बच्चे की तरफ़ देखती है तो वहाँ कोई नहीं था और वहाँ पे जोसेफ की डॉल पड़ी हुई थी। फिर अगले सीन में हम वीवर्स देखते हैं कि हेना भागते हुए उस जगह पे जा रही है जहाँ पे उसने गोलन को बनाने की कोशिश की थी। और तभी व्लादिमीर के लोग वहाँ आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि हेना अपने गाँव से काफ़ी दूर निकल आई थी। उन लोगों को लग रहा है कि हेना वहाँ से भागने की कोशिश कर रही है, इसलिए वो लोग उसे फांसी पे चढ़ा देते हैं। लेकिन तभी कोई अदृश्य शक्ति वहाँ आकर उन लोगों को मारने लगती है और अचानक से हेना पेड़ से नीचे गिर जाती है। और उसके बाद एक बच्चा उसके पास आता है जिसकी पूरी बॉडी पे मिट्टी लगी हुई थी। हेना पहले तो उससे बहुत डर जाती है, लेकिन फिर उसके माथे की मिट्टी हटा के देखती है और उस पर वही लिखा हुआ होता है जो जो उसने गोलम बनाते वक्त पुतले पे लिखा था। यानी कि वो एक गोलम बनाने में सक्सेसफुल हो चुकी है। हेना उस गोलम को अपने घर ले आती है और उसे सभी से छिपा के रखती है। और अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जेकब बेंजामिन के पास आता है और उसे एक गन दिखाता है, जिसके बाद वो कहता है कि अब लड़ने का टाइम आ गया है जिसमें वो उसका साथ देगा या नहीं। लेकिन बेंजामिन उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो लोग काफ़ी ताकतवर है और हम लोग उनके सामने नहीं टिक पाएँगे। लेकिन जेकब उन लोगों से लड़ना चाहता है क्योंकि रेबिका और जेकब ने उन लोगों की वजह से अपना बच्चा खो दिया है। रात में हेना गोलेम को अपने घर ले आके उसको नहलाकर साफ़ ही कर रही होती है कि तभी पेरेला वहाँ आ जाती है और फिर वो हेना से उस बच्चे के बारे में पूछने लगती है और हेना उसको सब कुछ सच सच बता देती है। हेना कहती है कि वो एक गोलेम है जिसे उसने खुद बनाया है और हेना बोलती है कि इसी गोलेम ने उसकी जान भी बचाई है और यही उन्हें आगे आने वाली मुसीबतों से भी बचाएगा। लेकिन फिर पेरेला उसे समझाने की बहुत कोशिश करने लगती है कि गोलेम जो होते हैं वो हार्टलेस होते हैं और इससे पहले कि कुछ भी बुरा हो, उसे उस गोलेम को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए। जिसके बाद पेरेला उस गोलेम के पास जाती है और उसे देखते ही गोलेम की आंखें कम्प्लीटली ब्लैक हो जाती हैं और पेरेला उसे कहती है कि हम पहले भी मिल चुके हैं जब वो छोटी बच्ची हुआ। यानी कि फिल्म के स्टार्टिंग में हम व्यूवर्स को जो छोटी सी बच्ची दिखाई गई थी वो एक्चुअल में पेरेला थी, जो कि उस सिचुएशन से बच गई थी। जिसके बाद पेरेला हेना से कहती है कि जैसे ही व्लादिमीर उनके गांव से चला जाए वो तुरंत ही उस गोलेम को डिस्ट्रॉय कर दे, क्योंकि ये हम आम लोगों की तरह नहीं मरेगा, उसे मारने के लिए उसके मुंह से उस पार्टिसिपेंट को बाहर निकालना पड़ेगा। जिसके बाद हेना उसे चेक करती है, पानी में डुबा के मारने की कोशिश करती है, लेकिन वो नहीं मरता। फिर हेना घर से बाहर आती है और वो बेंजामिन को अपनी पड़ोसन सारा के साथ देखती है, जहां वो सारा से हंसते हुए बात कर रहा था। और ये सब देखकर हेना को बहुत ज्यादा गुस्सा आया और वो गुस्से में अपने घर की तरफ जाती है और एक चाकू उठा लेती है, जिससे वो सारा को मारने वाली थी, लेकिन तभी गोलेम उसके सामने आ जाता है और उसका सारा गुस्सा शांत हो जाता है। और फिर वो जोसेफ के कुछ कपड़ों को सिलकर गोलेम के लिए कुछ कपड़ा बनाने लगती है और जिसके बाद हेना को चोट लग जाती है, जिससे उसे पता चलता है कि अगर उसे चोट लगेगी तो गोलेम को दर्द होगा और वहीं गोलेम को चोट लगेगी तो हेना को दर्द होगा। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बेंजामिन सारा के घर से खाना खा के लौट ही रहा होता है चर्च की तरफ की, तभी सारा उसके क्लोज आने की कोशिश करने लगती है, लेकिन बेंजामिन उसे रोक देता है क्योंकि वो हेना से बहुत प्यार करता था और वो प्रेयर करने के लिए चर्च चला जाता है। और अगली सुबह हेना उठकर घर के बाहर जाती है और वो देखती है कि उसकी पड़ोसन सारा की बड़ी ही बेरहमी से मौत हो चुकी है, जिसको गोलेम ने रात को मार दिया होता है। क्यों? क्योंकि हेना ऐसा ही चाहती थी और गोलेम उसकी फीलिंग्स को महसूस कर सकता था। और दूसरी तरफ बेंजामिन और उसके गांव वालों को लग रहा था कि ये सब व्लादिमीर और उसके आदमियों का किया धरा है। वो सभी मिलकर जेकब के पास जाते हैं और फैसला करते हैं कि वो सभी उन लोगों से लड़ेंगे। फिर बेंजामिन, जेकब और गांव के बाकी लोग मिलकर व्लादिमीर से लड़ने जाते हैं, लेकिन इन्हीं सब में जेकब की मौत हो जाती है। लेकिन तभी अचानक से बेंजामिन को भी एक आदमी मारने ही वाला होता है कि अचानक से उस आदमी का सर पूरी तरह से एक्सप्लोड हो जाता है। और तभी हम व्यूअर्स देखते हैं कि हेना वहां पे गोलेम को लेकर आ गई है और व्लादिमीर समझ जाता है कि ये सब उस बच्चे ने किया है और वो गन निकालकर उसे शूट करने लगता है, लेकिन उसका गोलेम पे कोई असर नहीं होता है। वो व्लादिमीर को मारने ही वाला होता है कि तभी उसकी बेटी उसे आवाज लगा देती है तभी और वो चला जाता है और हेना भी गोलेम को रोक देती है और वो उसे वार्निंग देती है कि वो अपनी बेटी को लेके यहाँ से लौट जाए और वो अपनी बेटी को ठीक होता देखकर वहां से चला जाता है। गांव के सभी लोग इससे बहुत खुश हो जाते हैं और वो लोग गोलेम को अपना प्रोटेक्टर मान लेते हैं।
जेकब को दफनाने के बाद बेंजामिन घर आता है और फिर हेना को माफ़ कर देता है, जिसके बाद जब वो दोनों डिनर कर रहे होते हैं, तभी हेना उसे बताती है कि गोलम को म्यूज़िक सुनना बहुत पसंद है। बेंजामिन उसके लिए वायलिन प्ले करने लगता है, जिसे गोलम बहुत ध्यान से सुनता है। फिर हेना उसे एटिक में ले जाकर सुला देती है और इन सब के बाद बेंजामिन भी हेना को माफ़ कर देता है और फिर उसी रात पेरेला भी उनके घर आती है और फिर एटिक में जाकर गोलम को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती है, लेकिन गोलम उसे बहुत ही बेरहमी से मार डालता है। उसके बाद उसका खून बेंजामिन और हेना के बेडरूम में गिरता है, जिसके बाद बेंजामिन एटिक में जाकर चेक करता है और और वहाँ पे उसे पेरेला की लाश मिलती है। जिसके बाद बेंजामिन समझ जाता है कि गोलम ने ही पेरेला की जान ली है और वो कोई भी प्रोटेक्टर प्रोटेक्टर नहीं है, बल्कि वो एक हार्टलेस डीमैन है जो सबको मार डालेगा। बेंजामिन हेना के पास जाता है और देखता है कि गोलेम उसके पास ही खड़ा था। वो हेना को बताता है कि गोलेम ने पेरेला को मार दिया है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि गोलेम एक डीमैन है, लेकिन हेना उसकी बातों को समझने की कोशिश ही नहीं करती। जिसके बाद हम सभी वीवर अगले सीन में देखते हैं कि बेंजामिन चर्च के फादर के पास आया है और उन्हें सब कुछ बताता है कि गोलेम ने पेरेला को मार दिया है, इसीलिए उनको उसे जल्द ही डिस्ट्रॉय करना होगा क्योंकि वो इनोसेंट लोगों को भी मारता है। फिर फादर उन्हें दस लोगों को इकट्ठा करने के लिए कहते हैं, जिसके बाद वो उस पर पेरेला डिनोरा नाम का रीयूनियन परफॉर्म करेंगे और उसके बाद उसको डिस्ट्रॉय कर डालेंगे। वहीं अगले सीन में हम सभी वीवर को दिखाया जाता है कि व्लादिमीर की बेटी मर चुकी है, जिसके बाद व्लादिमीर को ऐसा लगता है कि ये सब उन गांव वालों की चाल थी जिससे उनका गांव बच जाए। जिसके बाद व्लादिमीर अपने आदमियों को लेकर उस गांव पे अटैक करने के लिए निकल पड़ता है। वहीं गांव में बेंजामिन दस लोगों को इकट्ठा कर लेता है और वायलिन बजा के गोलेम को अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है तो और वो उसे घर से बाहर बुलाता है और ऐसा करते करते वो उसे चर्च में लेके जाता है और इस बात का पूरा ध्यान रखता है कि हेना को इस बात का बिल्कुल भी पता न चले। और फिर चर्च में वो लोग अपना रीयूनियन करना शुरू कर देते हैं, जिस जिससे गोलम काफी जोर जोर से हिलने लगता है। और क्यों? क्योंकि हेना और गोलम एक दूसरे से कनेक्टेड थे तो हेना को भी यही सब फील होता है जो कि गोलम को हो रहा था। और वो जल्दी से उठ जाती है और समझ जाती है कि बेंजामिन गोलम को डिस्ट्रॉय करने वाला है। जिसके बाद वो चर्च की तरफ पहुंचती है और चर्च का दरवाजा खोलने की कोशिश ही कर रही होती है, लेकिन तभी व्लादिमीर अपने आदमियों को लेके गांव में आ जाता है और वो उनके गांव को जला के वहां के लोगों को मारने की कोशिश करता है। तब उसी और व्लादिमीर हेना के सिर पे लकड़ी से जोरदार वार कर देता है और हेना जमीन पे गिर जाती है और दूसरी तरफ गोलम भी जमीन पे गिर जाता है।
और उसे गिरा देख के बेंजामिन वायलिन प्ले करना बंद कर देता है, तभी सबका ध्यान भटक जाता है और गोलेम उठकर फादर को मार डालता है। जिसके बाद वो वहाँ के बाकी सभी लोगों को भी मार डालता है। लेकिन बेंजामिन वहाँ से किसी तरह से बच के निकल जाता है। वहीं चर्च के बाहर व्लादिमीर हेना को मारने ही वाला होता है कि लेकिन तभी गोलम वहाँ आ जाता है और वो पीछे से हाथ डालकर उसका दिल बाहर निकाल लेता है, जिससे व्लादिमीर की वहीं पे मौत हो जाती है। जिसके बाद गोलेम उसके सभी लोगों को एक एक करके मारने लगता है और गांव में जितने भी लोग उसके सामने आते जाते हैं वो उन सभी को एक एक करके मारता जाता है। और जब हेना की आंख खुलती है तो पूरा गांव जलकर राख हो चुका था और वहाँ के सारे लोग मारे जा चुके थे। जिसके बाद बेंजामिन हेना के पास आता है और उसे समझाता है कि ये गोलेम उनका बच्चा नहीं है, उनका बच्चा कई साल पहले ही मर चुका है। जिसके बाद हेना रोते हुए गोलेम के पास आती है और उसे एक गुड बाय किस करके उसके मुंह से वो पार्टिसिपेंट निकाल लेती है। जिसके बाद गोलेम वहीं पे मिट्टी में बदल के पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है। जिसके बाद बेंजामिन हेना को गले लगा लेता है। जिसके बाद वो पार्टिसिपेंट उड़ता हुआ सारा की बेटी एविगिल के पास आता है, जिसे वो उठाकर अपने पास रख लेती है और मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है।